गाइस, आज हम बनाएँगे ढाबा स्टाइल मटर पनीर। चलिए शुरू करते हैं। आज हम ढाबा स्टाइल मटर पनीर बनाने जा रहे हैं, जिसके लिए ये मैंने कुछ खड़े मसाले हैं, जिसमें ये एक इलायची है, कुछ काले मिर्च और लौंग और ये दालचीनी ये डाला है। साथ ही में मैं इसमें कुछ लहसुन डाल रही हूँ। अब प्याज, ये दो बड़े प्याज कट करके डाले हैं मैंने। और ये मूंगफली के कुछ दाने हैं, आप चाहें तो केवल काजू भी डाल सकते हैं। ये मैं काजू भी डाल रही हूँ इसमें। और ये अदरक है जिसे मैंने पीस लिया है और कुछ ये हरी मिर्च। इन सबको हम अच्छे से गुलाबी होने तक मिक्स कर लेंगे। देखिए थोड़े गुलाबी हो चुके हैं, अब इसे हम मिक्सर में डाल के ग्राइंड कर लेंगे। देखिए इसे स्मूथ सा हमें ग्राइंड करना है। ये हमने एक पैन में तेल गरम होने रखा है। अब इसमें मैं थोड़ा सा जीरा डाल रही हूँ। जीरा के क्रैकर्स होते ही हम इसमें ये मसाला जो हमने ग्राइंड किया है वो डालेंगे। देखिए हमारे मसाले ने तेल छोड़ना शुरू कर दिया है, मतलब हमारा मसाला पक चुका है। अब इसके अंदर हम ये ये मैंने दो टमाटर की प्यूरी है इसे बना के रखा है, अब मैं वो डाल रही हूँ और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे थोड़ा पकने देंगे और फिर हम इसमें मसाला ऐड करेंगे। देखिए टमाटर प्यूरी ने भी तेल छोड़ना शुरू कर दिया। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच हल्दी और ये मेरे पास कश्मीरी लाल मिर्च है, इसलिए मैं थोड़ा ज़्यादा डाल रही हूँ, आप देख कर डालिएगा। ये मैंने तीन स्पून कश्मीरी लाल मिर्च डाला है और साथ में धनिया पाउडर डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच। और हम ये एवरेस्ट का गरम मसाला डाल रहे हैं। अब इसे हम मिक्स करेंगे। अब हमारा मसाला अच्छा खासा पक चुका है, इसमें मैं नमक डाल रही हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग। और साथ ही में मैं ये कसूरी मेथी है, मैं ये एक चम्मच भर के करीबन डालूँगी।
अब इसे मैं साथ में थोड़ा सा पानी डालूँगी। ये वही पानी है जो मैंने पॉट में मसाला पीसा था, उसी के अंदर मैंने ये पानी डालकर अब इसे हम थोड़ा सा मिक्स करेंगे। थोड़ा पानी मैं और डाल रही हूँ। आप चाहें तो अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें थोड़ी सी चीनी डाल सकते हैं। मैं इसमें थोड़ी सी डालूँगी और आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। देखिए, अब इसे मैं थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डाल रही हूँ। ये हरा धनिया इसलिए डालती है ताकि इसमें बहुत अच्छा सा एक फ्लेवर आता है हरा धनिया का। अब मैं साथ में ये बॉईल करे हुए मटर है, इसे मैंने थोड़ा सा बॉईल कर लिया है। ये ताज़े मटर है, थोड़ा मटर डाल रही हूँ। और साथ में पनीर है जिसे मैंने थोड़ा सा डीप फ्राई कर रखा है। आप चाहे तो कच्चे भी डाल सकते हैं। अब इसे डालकर हम मिक्स करेंगे और थोड़ी देर इसे ढककर पकने देंगे। देखिए हमारी सब्ज़ी का कलर कितना खूबसूरत आया है। अब इसे हम ढक देंगे और दो मिनट पकने देंगे। देखिए ढाबा स्टाइल हमारी मटर पनीर की सब्ज़ी रेडी हो चुकी है। अब इसे हम सर्विंग डिश में लेंगे। हम इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे।